Hi guys, I hope you also very good. And uh, guys, today again I got new another videos related to medical topic.
या फिर माल ऊपर नहीं कहता है कि इसमें पैसा वैसा अभी भगवान का
And so guys, today we will discuss about hystectomy prolapse uterus. Okay, आज हम hystectomy और प्रोलैप्स यूट्रस के बारे में स्टडी और डिस्कशन करेंगे।
कोई बात नहीं। ये नहीं है जी, ऐसा नहीं है।
ओके गाइस, मैं टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक क्वेश्चन करना चाहूँगी।
किसान को भी देता है।
क्या आप लोगों को पता है सर्जरी और ऑपरेशन में क्या डिफ्रेंसिएशन होता है?
क्या है हमारा काम करना पड़ता है
गाइस, अधिकांशतः हम देखते हैं कि जहाँ तक हमें समझ में आता है नॉर्मली, तो हमें यू जो ऑपरेशन है और सर्जरी है वो सेम समझ में आती है।
अभी हमारे पास
ओके, मतलब कि हम ये समझते हैं कि ऑपरेशन और सर्जरी एक ही होती है, बट ऐसा नहीं है गाइस।
ये जो आती है ना गया पर अब उन्हें क्या करते हैं भाई,
सर्जरी अलग होती है, ऑपरेशन अलग होता है। गाइस, मैं आपको बताती हूँ कि इन दोनों में डिफ्रेंसिएशन क्या होता है।
उसकी पालती समिति ने और ली है।
सर्जरी जो होती है, जब बॉडी पार्ट कहीं से कट जाए, टूट जाए, है ना, तो इन सब चीज़ों को रिपेयर करने की जो प्रोसेस होती है, जब कहीं कट गया हो, टूट गया हो, फट गया हो, तो इन सब चीज़ों को रिपेयर करने की जो प्रोसेस होती है उसे सर्जरी कहते हैं।
वो हमारा पैसा नहीं नहीं करे और कर्ज देने में इसीलिए अब ऐसे होगा हमारे ये भी कह रहा भगवान को देना होगा तो फिर अब ये बात नहीं कहें।
ओके गाइस, then बात ऑपरेशन की करें तो ऑपरेशन जब हमारे बॉडी का कोई ऑर्गन्स कैसा हो, अंदर सड़ गया हो, गल गया हो, या किसी बॉडी के ऑर्गन्स में कैंसर ट्यूमर्स हो गए हों, तो उस पार्ट को वहाँ से कट करके बाहर निकालने की जो प्रोसेस होती है उसे ऑपरेशन कहते हैं।
अब सुने मैं कि किसान के लिए ये पैसा है तो काम
तो I hope आप लोगों को दोनों में डिफ्रेंसिएशन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा।
जैसे किसान सोच सकता है कि इसको खत्म हो जाता
सर्जरी में हम किसी भी पार्ट को क्या करते हैं, रिपेयर करते हैं। Then operation में क्या होता है, हम इन्फेक्टेड जो ऑर्गन्स होते हैं जिसमें कुछ हो गया हो, कोई डिसीज कंडीशंस के कारण वो कैसा हो गया हो, ख़राब हो गया हो, तो उसे वहाँ से हम क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। तो ये होता है ऑपरेशन। ओके गाइज, ये नॉर्मली था एंड बहुत से लोगों को पता नहीं होता है, इसीलिए मैंने इस टॉपिक में इसे ऐड किया था। चलो गाइस, हम अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। तो हमारा टॉपिक था आज का hystectomy prolapse uterus.
लाख रुपए जमा करेंगे।
Okay guys, तो आप हेडिंग देख पा रहे होंगे, ये है hystectomy prolapse uterus. Okay, hystectomy prolapse uterus जो होता है ना गाइस, तो हिस्टेक्टोमी सबसे पहले मैं बता दूं कि hystectomy only for hystectomy क्या होता है, जो यूट्रस होता है फीमेल की, फीमेल में जो यूट्रस होता है उसे बाहर निकालने की जो प्रोसेस होती है उसको हम हिस्टेक्टोमी कहते हैं।
पाँच लाख रुपए आएँगे बंद तो माल देंगे तो उसके पैसा
और जो प्रोलैप्स यूट्रस होता है, जब किसी डिजीज कंडीशन या क्रिटिकल सिचुएशंस के कारण जो यूट्रस है वो वजाइना के बाहर आ जाए तो उसे कहते हैं प्रोलैप्स यूट्रस, मतलब कि bacchedani का बाहर आना।
दस लाख का माल हमारे पास नहीं, हमारी मशीन बंद रहने के नहीं माल के लिए
ओके, यूट्रस का कैसा आ जाना, बाहर आ जाना प्रोलैप्स यूट्रस कहलाता है। और hystectomy मतलब कि यूट्रस को क्या कहते हैं, बाहर निकालने की क्रिया, बाहर निकालने की क्रिया क्या कहलाती है, hystectomy कहलाती है। ओके गाइस, अब हम इसके टाइप्स के बारे में जानेंगे। तो मेनली थ्री टाइप्स के क्या होते हैं,
तुम्हारा चलना ये काम
ये जो hystectomy हो मेनली थ्री टाइप्स की होती है। फर्स्ट है पैरिटल hystectomy. तो पैरिटल hystectomy गाइस क्या होता है कि पैरिटल hystectomy में हम जो यूट्रस है उसे ओनली फॉर ओनली यूट्रस वाले भाग को बॉडी पार्ट से कैसे कर देते हैं, बॉडी से अलग कर देते हैं। Then second है टोटल hystectomy. टोटल hystectomy में गाइस होता है कि हम यूट्रस के साथ सर्विक्स को भी कैसे कर देते हैं, बॉडी से अलग कर देते हैं। Then third है hystectomy एंड सेल्पेंगो ऑपरेक्टोमी। ओके, तो ये थर्ड है और इसमें क्या होता है गाइस, यूट्रस के साथ साथ हम क्या करेंगे, सर्विक्स, ओवरीज, फैलोपियन ट्यूब, यानी कि पूरा यूट्रस जो होता है, है ना, उसे हम कैसा कर देंगे, बॉडी से बाहर कर देंगे। सो गाइस आई होप आप लोगों को तीनों टाइप समझ में आ गए होंगे। फर्स्ट में हम ओनली यूट्रस को कैसे कर रहे हैं, ओनली फॉर ओनली यूट्रस को बाहर कर रहे थे। देन सेकेंड है हम क्या कर रहे थे, टोटल hystectomy में यूट्रस और सर्विक्स को कैसे कर रहे थे, बॉडी से बाहर कर रहे थे। देन थर्ड था हमारा, थर्ड में हम क्या कर रहे थे, यूट्रस के साथ साथ सर्विक्स और ओवरीज और फैलोपियन ट्यूब जो थी उसे भी हम क्या कर रहे थे, बॉडी से बाहर कर रहे थे। ओके, देन उसके बाद हम पढ़ेंगे methods of hysterectomy. So methods मतलब कि हम किस मेथड से जो यूट्रस है उसे बॉडी से बाहर निकाल सकते हैं। सबसे पहले है एब्डोमिनल एरिया से हम यूट्रस बाहर निकाल सकते हैं। एब्डोमिनल एरिया में हम क्या करेंगे, बड़ा सा क्या करेंगे, होल या कट करेंगे और वहाँ से यूट्रस को बाहर निकाल लेंगे। देन फिर है वजाइनल एरिया। वजाइनल एरिया से भी हम यूट्रस को कैसे कर सकते हैं, बाहर निकाल सकते हैं। देन थर्ड है एब्डोमिनल एरिया। अभी मैंने फर्स्ट एब्डोमिनल एरिया बताया था बट वो लार्ज होल करके था, लेकिन थर्ड जो एब्डोमिनल एरिया है उसमें हम स्मॉल होल करके और लेप्रोस्कोपी है ना, लेप्रोस्कोपी डिवाइस की मदद से यूट्रस को कैसे कर देते हैं, बाहर निकाल देते हैं। तो आई होप गाइस आपको मेथड्स भी अच्छे से समझ में आ गई होंगी। ओके गाइस, अब हम ये जानेंगे कि यूट्रस को, यूट्रस जो होता है हमारा, जो मैंने बताया था प्रोप्लेस यूट्रस जो वजाइना के बाहर निकल जाता है किसी रेयर डिसीज और सिचुएशंस में। ओके गाइस, तो हम ये जानेंगे आखिर ये बाहर निकलता क्यों है। ओके, तो अधिकांशतः क्या होता है गाइस कि ये जो उन फीमेल्स को होता है जो ओल्ड एज हो, जिनका मीनोपोज हो गया हो, menopause in the sense menses है स्टॉप हो गया हो, क्योंकि ऐसा होता है कि जो एस्ट्रोजन हार्मोन्स है वो यंग फीमेल में ज़्यादा रिलीज होते हैं और जो फीमेल ओल्ड हो जाती हैं और जिनका मीनोपोज हो जाता है उसमें एस्ट्रोजन हार्मोन्स कैसा होता है, कम मात्रा में रिलीज होता है। लेकिन तो क्या होता है, लिगामेंट्स और मसल्स जो होती हैं, है ना, लिगामेंट्स और जो मसल्स होती हैं जो यूट्रस को उसकी जगह पर कैसे करती हैं, नॉर्मली उसकी जगह पर रखती हैं।
तो गैस जो नॉर्मली हमारी बच्चादानी रहती है ना, वो लिगामेंट से कैसे रहती है, सपोर्टेड रहती है, ऊपर टंगी हुई होती है, लेकिन हार्मोन्स के कम रिलीज़ होने के कारण वो कैसी हो जाती है, नीचे लटक जाती है, क्योंकि हार्मोन्स उसे प्रॉपर नहीं मिल पाते हैं और ओल्ड एज में वैसे ही एस्ट्रोजन हार्मोन्स कैसा होता है, कम मात्रा में रिलीज होता है, जिसके कारण क्या होता है, ये नीचे लटक सी जाती है। तो क्या होता है, लिगामेंट्स कमज़ोर हो जाते हैं और वो बच्चादानी के बाहर आ सकती है। ओके गाइस, तो इस कारण से प्रोप्लेप्स यूट्रस हो सकता है। देन सेकंड क्या होता है कि आपने अधिकांशतः देखा होगा कि रूरल एरिया में होम डिलीवरी कराई जाती है। होम डिलीवरी मतलब कि घर में ही डिलीवरी करवाई जाती है। तो जो डिलीवरी करवाने वाली जो पर्सन होते हैं, इन द सेंस अगर हम इसे नॉर्मल लैंग्वेज में कहें तो जो दाई लोग होती हैं, है ना, जो डिलीवरी करवाती हैं, वो क्या करती हैं कि जो फीमेल है उसका यूट्रस तो अभी बंद ही है, ओनली क्या हुआ उसे पेन स्टार्ट हुआ है, पेशेंट को पेन स्टार्ट हुआ है, यूट्रस का यूट्रस के में जो सर्विक्स होता है उसका मुंह अभी खुला नहीं है, मतलब कि बच्चेदानी का मुंह अभी खुला नहीं है पूरी तरीके से। और क्या करती है जो दाई होती है वो इधर सामने से क्या होता है, पेट को क्या करती है, पुशअप करती हैं। तो पेट को सामने से पुशअप करने की वजह से, और जो सर्विक्स है उसका मुंह तो खुला नहीं था, तो पुशअप करने की वजह से क्या होता है, यूट्रस जो होता है वो अपनी नॉर्मली जगह से कैसे हो जाता है, नीचे आ जाता है। तो जिसके कारण से भी क्या हो सकता है, प्रोलेप्स यूट्रस मतलब यूट्रस बाहर आ सकता है, आने के चांसेस कैसे हो जाते हैं, बढ़ आते हैं। देन उसके बाद थर्ड है, जब आपकी डिलीवरी होती है, जब पेशेंट की क्या होती है, डिलीवरी हुई हो और उसके कुछ दिनों बाद ही पेशेंट क्या करता है, हैवी लोड जो है कैरी करता है, कोई सामान उठाता है, तो उससे भी क्या होता है, जो प्रोलेप्स यूट्रस होने के चांसेस कैसे हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। ओके गाइस, तो तीनों बातें अच्छे से समझ में आएंगी। फोर्थ बात क्या होती है कि यूट्रस में फाइब्रॉइड और रसोई या पॉलिप्स होते हैं, है ना, जिसकी वजह से क्या होता है, यूट्रस का भार बढ़ जाता है, मतलब यूट्रस का वेट कैसा हो जाता है, बढ़ जाता है, जिसकी वजह से भी क्या हो सकता है, यूट्रस बाहर आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ओके, इसके अलावा क्या होता है कि कोई वीकनेस हो सकती है, लिगामेंट्स जेनेटिक हो, कंजेनाइटल हो या कुछ कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर हो, जिसकी वजह से ऑलरेडी मसल्स कैसी हो जाती हैं, वीकनेस हो जाती हैं, है ना, जिसके कारण से यूटेराइन क्या हो सकता है, प्रोलेप्स हो सकता है। ओके, प्रोलेप्स यूट्रस हो सकता है। I hope guys यहाँ तक कि आपको समझ में आया होगा कि किस कारण से जो प्रोलेप्स यूट्रस होता है, यूट्रस बाहर कैसे आता है, किस कारण से आता है। ठीक है गाइस, अब क्या होता है कि अब हम जानेंगे कि ऐसी कौन सी रीजंस हैं, ऐसे कौन सी सिचुएशंस हैं जब डॉक्टर हमें क्या करता है, आ, यूट्रस जो प्रोलैप्स यूट्रस हो जाता है, उस कंडीशन में ऐसे कौन से सिचुएशंस आ जाती है जब डॉक्टर पेशेंट को कहता है कि आपके Hysterectomy करनी पड़ेगी।
अब जैसे वो बताते थे कि मतलब वो
आई मीन्स टू से आपके यूट्रस को कैसा करना पड़ेगा, बाहर निकालना पड़ेगा, तभी आप इस बीमारी और इस परेशानी से बच सकते हैं।
तो आज मेरा दोस्त है
ओके गाइस, तो फर्स्टली कौन सी एक कंडीशन होती है? फर्स्ट कंडीशन होती है कि जब क्या हो, पेशेंट की एज ज़्यादा हो गई हो और यूट्रस अपनी नॉर्मल पोजीशन से कैसे आ गया हो, नीचे आ गया हो और सर्विक्स और वजाइना में दिखने लगा हो।
एक लाख के दूसरा गंगा जल नीम लेके पता नहीं कितना बड़ा वो भी याद नहीं आज चार के दूसरे दूसरे गाँव में चार के बीस लिख रहा है दूसरा चला गया हजार रुपये काम
ओके, नॉर्मल पोजीशन से नीचे आ गया हो और जो बच्चेदानी का मुंह और वजाइना होता है उससे दिखने भी लगा हो, तो इस कंडीशन में डॉक्टर क्या कहता है, पेशेंट को Hysterectomy करवाने के लिए वो एडवाइस करता है। ओके, then सेकंड क्या होता है, यदि आपके यूट्रस, सर्विक्स और वजाइना, ठीक है, तो यूट्रस में क्या होगा, इन्फेक्शन हो गया हो, तब भी इस रेयर कंडीशन में भी डॉक्टर है ये एडवाइस आपको देते हैं कि आपको Hysterectomy करवानी पड़ेगी।
बढ़िया। लोगों की
Then उसके बाद है थर्ड, अनकंट्रोल ब्लीडिंग। यदि आपके वजाइना से अनकंट्रोल ब्लीडिंग हो रही हो, ओके, आप देख ही पा रहे होंगे मैंने फर्स्ट लिखा था इन्फेक्शन, then second है अनकंट्रोल ब्लीडिंग। आपके वजाइना से यदि अनकंट्रोल ब्लीडिंग हो रही है तो उस कंडीशन में भी आपको डॉक्टर एडवाइस देते हैं कि आपको Hysterectomy करवानी पड़ेगी। ओके, तभी आप इस बीमारी से और इस परेशानी से कैसे कर सकते हैं, बच सकते हैं। उसके बाद आता है पीआईडी। गाइस, पीआईडी का फुल फॉर्म होता है पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसीज। जब कोई पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसीज पेशेंट को कॉज कर गई हो तब भी क्या करते हैं डॉक्टर जो है वो Hysterectomy करवाने के लिए आपको एडवाइस देते हैं कि आपको क्या करवाना पड़ेगा, आपके गर्भाशय को बॉडी से, शरीर से बाहर निकलवाना पड़ेगा। ओके, then उसके बाद है chronic pelvic pain. Okay, chronic pelvic pain क्या होता है गाइज कि कई सालों से या कई महीनों से आपके यूट्रस में क्या हो, पेन हो रहा हो। ओके, पेन हो रहा हो तो उस कंडीशन में भी, उस कंडीशन में भी डॉक्टर जो है वो आपको Hysterectomy करने के लिए सजेस्ट करते हैं। ओके, then उसके बाद है फाइब्रॉइड। फाइब्रॉइड जो होते हैं ना गाइज, वो किसी पेशेंट के यूट्रस में जब नॉन कैंसरस ट्यूमर हो जाते हैं, नॉन कैंसरस ट्यूमर हो जाते हैं तो उस कंडीशन में भी Hysterectomy करवाई जाती है। ओके, उसके बाद है इंडोमेट्रियस। ओके, उसके बाद है इंडोमेट्रियस। तो इंडोमेट्रियल टिश्यू जो होते हैं वो यूट्रस को क्या करते हैं, बाहर बढ़ने लगते हैं। ओके, यूट्रस के बाहर बढ़ने लगते हैं, जिसके कारण भी हमें क्या करना पड़ता है, Hysterectomy करना पड़ता है। Then उसके बाद है एडिनोमायोसिस। जो इंडोमेट्रियल टिश्यू होते हैं वो पेशेंट के यूट्रस वॉल पर बढ़ने लगते हैं, मतलब कि गर्भाशय की जो दीवार होती है उस पर बढ़ने लगते हैं, जिससे पेशेंट को क्या होने लगती है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने लगती है और बहुत ज़्यादा पेन भी हो सकता है, जिस कारण से Hysterectomy करने के लिए डॉक्टर सजेस्ट करते हैं, कहते हैं कि आपका गर्भाशय को शरीर से बाहर निकालना पड़ेगा, तभी क्या हो सकता है, ब्लीडिंग कंट्रोल हो सकती है, then pen कम होगा। ओके, यदि पेशेंट क्या है, यूट्रस ओवरी एवं सर्विक्स में कैंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्या है, यदि पेशेंट के यूट्रस में, ओवरी में, सर्विक्स में या फैलोपियन ट्यूब में कोई कैंसर हो जाता है तो उस कंडीशन में भी जो डॉक्टर्स होते हैं वो पेशेंट को सजेस्ट करते हैं, एडवाइस देते हैं कि आपको Hystectomy करवानी पड़ेगी, यूट्रस को बाहर निकलवाना पड़ेगा।
लाल देश है कि वहाँ पर को कहाँ भी जाए तो
ओके गाइस, then उसके बाद क्या है, गर्भाशय को बाहर निकालने में होता क्या है, है ना। यदि हम गर्भाशय को बॉडी से बाहर निकाल देंगे तो उससे क्या-क्या ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स हमें देखने को मिलेंगे।
अब वो आदमी
तो गाइस ऐसा तो कुछ होता नहीं है, कोई नुकसान इसमें नहीं होता है, लेकिन ये पूरी तरह से सेफ होता है, कोई भी नुकसान नहीं होता है।
सामने पैरिस है डॉक्टर
लेकिन इसके टू मोस्ट क्या है, साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। Okay, side effect two most क्या होते हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। एक तो आपका स्टॉप पीरियड।
करोड़ों का मालिक
ओके गाइस, जब आप यूट्रस निकाल देंगे, ओके, यदि आप बॉडी से यूट्रस निकाल देंगे तो जाहिर सी बात है कि यूट्रस के निकल जाने के बाद आपके पीरियड्स जो हैं वो नहीं आएंगे। ओके, मतलब कि आपके पीरियड्स स्टॉप हो जाएंगे। ओके गाइस, then second है कि not conceive baby, है ना, not conceive baby, आप बेबी कंसीव नहीं कर सकती, मतलब कि प्रेगनेंसी स्टॉप हो जाएगी। जाहिर सी बात है कि जब आपका पीरियड्स स्टॉप हो जाएंगे तो आप प्रेग्नेंट नहीं हो सकते हैं। ओके गाइस, तो ये टू मोस्ट इसके क्या हो सकते हैं, साइड इफेक्ट होते हैं कि एक तो आपका पीरियड स्टॉप हो जाएगा, then second pregnancy stop हो जाएगी। ओके, then कुछ इसके हम जब यूट्रस बॉडी से बाहर निकलवाते हैं तो उसके बाद हमें कुछ सावधानियां भी रखनी होती हैं। ओके, प्रिकॉशंस यूज़ करने होते हैं। तो गाइस प्रिकॉशन कुछ होते हैं कि no heavy load carry. Okay, मतलब कि हमें कोई भी भारी सामान नहीं उठाना है, भारी सामान यहाँ से वहाँ नहीं ले जाना है। मैंने पहले ही बताया था कि भारी सामान ले जाने से हमारा जो यूट्रस होता है वो कैसा हो सकता है, नॉर्मल जगह से हट सकता है। और पहले ये तो हो गया जिसके कारण से आपका क्या हो गया था, प्रोलेप्स यूट्रस हो गया था। अब प्रोलेप्स यूट्रस तो हो ही गया था, then उसके बाद हमने Hystectomy करके यूट्रस को कैसा कर दिया, बॉडी से बाहर कर दिया। ओके, तो अब हमें क्या करना है, हैवी लोड कैरी नहीं करना है। Then second है फिजिकल रिलेशन। गाइस जो पेशेंट होता है उसे हमें क्या करना है, एडवाइस देना है, एजुकेट करना है कि आप वन से टू मंथ तक के अपने पार्टनर के साथ फिजिकल रिलेशनशिप नहीं रख सकते हैं। ओके गाइस, तो ये सारी चीज़ें थी, टाइप्स थे, मेथड्स थी, आ, कुछ रेयर कंडीशंस थी और साइड इफ़ेक्ट थे, प्रिकॉशंस थे Hystectomy के कि किस प्रकार से हम Hystectomy करते हैं, क्या होता है और इसे बाहर निकालने से क्या होता है। सो गाइस I hope आप लोगों को ये वीडियोस बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया हो, आ गया होगा। Guys thank you, thank you so much and bye bye, take care.